नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Akash etp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है Patience Is Magical. पेशेंस यानी होता है धैर्य, मैजिकल यानी होता है जादू, धैर्य जादुई है। चलो देखते हैं स्टोरी में क्या होता है। हम्म, चलो देखते हैं। There was a grazing pasture in between the forest and a nearby village. Grazing का मतलब तो चरना, पास्चर वो पास्चर यानी होता है चारागाह, जहाँ भैंस गाय का चरने का स्थान होता है, ठीक है। बिटवीन यानी बीच में, फॉरेस्ट यानी जंगल, नियर बाय यानी पास में, विलेज यानी गांव। जंगल और गांव के बीच में एक चारागाह था। Just like all domestic animals, a buffalo also used to go to the pasture for its food. Domestic यानी होता है, अ, घरेलू, ठीक है। जस्ट लाइक यानी की तरह है, एनिमल्स यानी जानवरों या पशु, buffalo यानी भैंस, पास्चर यानी होता है चारागाह, फूड यानी भोजन। सभी घरेलू पशुओं की तरह भैंस भी अपने भोजन के लिए चारागाह में जाती थी। A monkey that lived in the forest used to play with the buffalo, always annoying it. Monkey यानी बंदर, लिव्ड यानी रहना, फॉरेस्ट यानी जंगल, प्ले यानी खेलना, विथ यानी साथ में, buffalo यानी भैंस, अनोइंग, अनोइंग यानी होता है, अ, परेशान, ठीक है। जंगल में रहने वाला एक बंदर भैंस के साथ खेलता था और उसे हमेशा परेशान करता था। It jumped up on the buffalo and pulled its ears. Jumped up यानी होता है चढ़ना, वह, वह भैंस के ऊपर चढ़ गया और उसके कान खींच लिए। It came from behind, वह पीछे से आया, बिहाइंड यानी पीछे, पीछे, वह पीछे से आया। And pulled at the buffalo's tail, tail यानी पूंछ, और उसकी पूंछ खींच ली। It was awfully torturing the buffalo. Awfully यानी होता है भय, टॉर्चरिंग यानी होता है अत्याचार। वह भैंस पर अत्यधिक अत्याचार कर रहा था या भैंस को बहुत सता रहा था। कौन? बंदर। But the buffalo was patiently bearing these pranks. But यानी लेकिन, buffalo यानी भैंस, पेशेंटली यानी होता है धैर्यपूर्वक, बेइंग यानी होता है सहना, प्रैंक्स यानी होता है मजाक या शरारत, ठीक है। लेकिन भैंस धैर्यपूर्वक इन शरारतों को सह रही थी।
An elephant was witnessing all this. Witnessing का मतलब होता है, अ, साक्षी या देखना, ठीक है। दिस यानी इन, elephant यानी हाथी, एक हाथी यह सब देख रहा था। It came to the buffalo and asked, और buffalo यानी होता है भैंस, और वह भैंस के पास गया और पूछा, ए buffalo, hey buffalo, how are you so patiently bearing all botheration of the monkey. Patiently यानी होता है धैर्यपूर्वक, बेइंग यानी सहना, बोथरेशन यानी होता है परेशानी या झंझट, monkey यानी बंदर। तुम इतनी धैर्य से बंदर की सभी परेशानियाँ कैसे सह रही हो? If it had been me by now the monkey would have been long dead. ठीक है, if it had been, अगर मैं होता, ठीक है, अगर मैं होता तो monkey यानी बंदर, डेड यानी मरना, ठीक है, अगर मैं होता तो अब तक बंदर मर चुका होता। कौन कह रहा है ये? हाथी। अब देख भैंस क्या बोलती है, देखते हैं भैंस ने क्या जवाब दिया किसको, हाथी को। The buffalo replied with a smile, replied यानी उत्तर देना, स्माइल यानी साथ में। भैंस ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, डियर elephant, प्रिय, अ, हाथी, if we powerful animals show our impatience how can there be life in the forest. Powerful यानी शक्तिशाली, एनिमल्स यानी जानवरों, शो यानी दिखाना, इंप्रेशंस यानी होता है अधैर्यता, ठीक है, ठीक, फॉरेस्ट यानी जंगल। अगर हम शक्तिशाली जानवर अपनी अधैर्यता दिखाएँगे तो जंगल में जीवन कैसे रहेगा? कि यानी कि हम छोटे जानवरों को सताएँगे तो हमारा जंगल में जीवन कैसा, अ, हमारा जंगल में रहना क्या, क्या फायदा, ठीक है। God created all animals to live in peace. God यानी भगवान, क्रिएटेड का मतलब होता है बनाना, ठीक है, एनिमल्स यानी जानवरों को, लिव यानी रहना, पीस यानी शांति से। भगवान ने सभी जानवरों को शांति से रहने के लिए बनाया है। The elephant was amazed at the maturity of the buffalo. Amazed का मतलब होता है चकित, ठीक है, मैच्योरिटी का मतलब होता है परिपक्व।
buffalo यानी भैंस। हाथी भैंस की परिपक्वता को देखकर चकित रह गया। The monkey that was hearing all this from a tree top felt sorry and apologized with the buffalo. ठीक है, अब अपोलोजाइजेड का मतलब होता है माफी मांगना, हियरिंग सुनना। पेड़ के ऊपर यह सब सुन रहे बंदर को दुख हुआ और उसने भैंस से माफी मांगी। From then on they both were close friend. Close friend यानी होता है करीबी दोस्त। तो तभी से वह दोनों घनिष्ठ मित्र थे। कौन? बंदर और भैंस दोनों घनिष्ठ मित्र बन गए। चलो इसका मोरल और देखते हैं। Patience is power. Patience यानी धैर्य, पावर यानी शक्ति, धैर्य ही शक्ति है। कैसी लगी छोटी सी स्टोरी? अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.